हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल study point में एक बार फिर। दोस्तों आज मैं SFD और BMD का केस लेकर आया हूं। दोस्तों आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जिसमें आप किसी भी बीम के केस में, कैंटिलीवर हो, ओवरहैंगिंग हो, सिंपली सपोर्टेड हो, आप इस केस से करेंगे ना तो डेफिनेटली है कि आपके एग्जाम्स में आंसर गलत आ नहीं सकते। हाँ, जो हमारा यूडीएल के केस में है वो भी केस मैं आपको बताऊंगा, उसमें सिर्फ इस केस में डिस्टेंस को ऐड करना होता है, वो केस मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं एक simply supported beam का केस लेता हूं और वो तरीका आपको समझाता हूं। तो दोस्तों मान लेते हैं क्वेश्चन simply supported beam है। simply supported beam दोनों एंड से फिक्स होता है। कुछ इस तरीके से क्वेश्चन है कि एक simply supported beam है, दोनों एंड से इस तरीके से उस पर रिएक्शन फोर्स लग रहा है। ये मान लेते हैं RA, ये RB है, ये मान लेते हैं एक फोर्स लगा, ये दो लगा और ये तीन लगा। ये मान लेते हैं 500 न्यूटन का, सॉरी 400 का मान लेते हैं। ये मान लेते हैं 500 न्यूटन का और ये मान लेते हैं 300 न्यूटन का। ये डिस्टेंस मान लेते हैं 3 सेंटीमीटर है, 3 मीटर मान लेते हैं। ये मान लेते हैं 4 मीटर है यहां से यहां तक का। ये डिस्टेंस भी 4 मान लेते हैं और ये डिस्टेंस 5 मान लेते हैं, कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों सबसे पहले एक simply supported beam है, RA RB, आपको रिएक्शन फोर्स नहीं दिया हुआ, मतलब ये जो फोर्स लग रहा है ये आपको दिया नहीं है, डिस्टेंस दिया हुआ है 3 4 4 5 मीटर का। अब दोस्तों मुझे इसके केस में SFD BMD diagram बनाना है, उसके लिए मुझे SF और BM निकालना होगा। सबसे पहले मैं आपको रिएक्शन फोर्स निकालना बताता हूं कि रिएक्शन फोर्स कैसे निकालते हैं। दोस्तों रिएक्शन फोर्स निकालने के लिए एक साइन कन्वेंशन है कि अपवर्ड फोर्स पॉजिटिव होगा और डाउनवर्ड फोर्स नेगेटिव होगा। ये कन्वेंशन याद रखना है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे अपवर्ड फोर्स कौन कौन से हैं, RA RB। तो दोस्तों RA plus RB लिख लीजिए। अब दोस्तों जो डाउनवर्ड फोर्स हैं सारे नेगेटिव हैं, वो भी ना इधर लिखी जाएंगी, मतलब -400, -500 और -300 इक्वल टू 0। और जब इन नेगेटिव वालों को आप जीरो के इधर ले जाओगे तो सारे पॉजिटिव हो जाएंगे, और मैं इन्हें क्या करता हूं, सबको पॉजिटिव कर देता हूं। ये पॉजिटिव हो गया दोस्तों। अब RA plus RB equal to आ जाएगा आपके पास दोस्तों 5 4 9 3 12, 1200 न्यूटन। दोस्तों ये आ गया आपके पास RA plus RB का सम। अब दोस्तों मुझे इन दोनों की वैल्यू निकालने के लिए किसी एक की वैल्यू निकालनी होगी। अब एक की वैल्यू निकालने के लिए दोस्तों मुझे क्या करना होगा, bending moment निकालना होगा। चाहे मैं ए पॉइंट पर निकालूं, चाहे दोस्तों मैं बी पॉइंट पर निकाल लूं। अब दोस्तों bending moment निकालते कैसे, मोमेंट तो आप लोगों को पता ही होगा क्या होता है, फोर्स इंटू में डिस्टेंस मान लेते हैं, एक तरह से फोर्स इंटू डिस्टेंस ही मान लेते हैं। ये हो गया आपका मोमेंट। तो दोस्तों bending moment एट बी निकालते हैं। Bending moment at B. तो दोस्तों bending moment एट बी निकालेंगे तो हमें याद रखना है कि एंटी क्लॉकवाइज को हम इसमें पॉजिटिव लेंगे और क्लॉकवाइज को हम इसमें नेगेटिव लेंगे। ये इस तरीके से क्लॉकवाइज मूव कर रही है और ये इस तरीके से अपोजिट कर रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज कर रहा है। तो यहाँ पे RA B से इसका डिस्टेंस कितना है, 4 4 8, 8 5 13 3 16, तो RA into 16 metre हो गया दोस्तों। अब 400 इस RB से कितने डिस्टेंस पर है, 400 इंटू में दोस्तों 4 4 8 3 8 5 13 दोस्तों, प्लस 500 इंटू में दोस्तों कितना है 4 5 4 9, प्लस दोस्तों 300 कितने पे है, 5 पे। तो दोस्तों ये कितना निकल गया हमारे पास, टोटल आ जाएगा दोस्तों आपके पास ऐड करने के बाद 11200 दोस्तों। और ये हो गया दोस्तों RA into 16, तो RA की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों आपके पास 700 न्यूटन। तो दोस्तों जब RA की वैल्यू आपके पास 700 न्यूटन आ गई तो आप RB में पुट कर दीजिए, तो RB की वैल्यू आपके पास कितनी निकल के आ जाएगी, 500 न्यूटन। तो दोस्तों आपके पास RA और RB कितनी निकल गई, 700 500। तो दोस्तों RA कितना निकल गया, 700 न्यूटन, RB कितना निकल गया दोस्तों, 500 न्यूटन। इसे यहाँ पे लिख दिया दोस्तों। अब दोस्तों SF कैसे कैलकुलेट करेंगे, सबसे पहले दोस्तों अब मैं बताता हूं आपको साइन कन्वेंशन नेगेटिव। दोस्तों ये साइन कन्वेंशन है, ये मान लिया मैंने एक एक्सिस लाइन है, क्या है ये दोस्तों, एक्सिस लाइन है। एक्सिस लाइन के राइट साइड में जो डाउनवर्ड फोर्स है वो क्या होगा दोस्तों आपका पॉजिटिव होगा। तो अगर राइट साइड में डाउनवर्ड फोर्स पॉजिटिव है तो राइट साइड में अपवर्ड फोर्स नेगेटिव होगा। सिमिलरली एक्सिस लाइन के left side upward force positive है तो डाउनवर्ड फोर्स नेगेटिव होगा दोस्तों। ये हो गया दोस्तों आपका साइन कन्वेंशन। अब ये दो साइन कन्वेंशन किस लिए दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि इस केस में हम मतलब SF के केस में हम दो एक्सिस लाइन ड्रॉ करते हैं, दो एक्सिस लाइन ड्रॉ करते हैं हर पॉइंट के लिए दो एक्सिस लाइन। अगर मुझे RA पे SF निकालना है तो मुझे RA के लिए दो एक्सिस लाइन ड्रॉ करना होगा, एक तो बिहाइंड एक तो आफ्टर, एक उस पॉइंट के पीछे एक उस पॉइंट के बाद, यानी एक उस पॉइंट के लेफ्ट में एक उस पॉइंट के राइट में। और अपने कन्वेंस के लिए, अपने मतलब के लिए हम क्या करेंगे, उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट साइड देखते हुए चलेंगे। तो अभी मैं बताऊंगा कैसे देखेंगे। तो ये तो हो गया दोस्तों साइन कन्वेंशन, मतलब अगर मैं पर पॉइंट के लिए दो साइन कन्वेंशन करूंगा, दो एक्सिस लाइन कर रहा हूं, दो एक्सिस लाइन ड्रॉ करूंगा तो दो SF निकलेंगे। दो SF निकालने के भी बहुत फायदे हैं, आपको कांस्टेंट का पता चलेगा। कैसे, जब डायग्राम बनाएंगे तो पता चलेगा दोस्तों। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं पहले पॉइंट के लिए दोस्तों। आरए पे मुझे क्या निकालना है दोस्तों, SF निकालना है। तो आरए पे मुझे क्या करना होगा दोस्तों, दो एक्सिस लाइन ड्रॉ करनी है। तो मैंने आरए के लिए एक तो उसके आफ्टर राइट साइड में एक एक्सिस लाइन ड्रॉ कर दी दोस्तों, और एक लेफ्ट में कर दी दोस्तों। अब दोस्तों मैंने अभी आपको बताया अपने कन्वेंस के लिए मुझे एक्सिस लाइन के लेफ्ट साइड में देखते हुए चलना है। आप राइट भी देख सकते हैं, पर लेफ्ट साइड अगर आप देखते हुए चलेंगे simply supported beam के केस में तो क्वेश्चन और ज्यादा इजी हो जाता है दोस्तों। अब ये एक्सिस लाइन, ये पॉइंट आर ए के लेफ्ट साइड मैंने एक एक्सिस लाइन ड्रॉ करी और उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट साइड देखना है कोई फोर्स लग रहा है तो नहीं। तो सबसे पहले SF at A, L का मतलब हो गया दोस्तों left side, similarly SF at A equal to 0। जब कोई फोर्स लग ही नहीं रहा दोस्तों तो 0 हो गया। उसके बाद R SF at A equal to, दोस्तों अब आर ए पॉइंट के राइट साइड आपने एक कन्वेंशन लाइन बनाया, अब उस कन्वेंशन लाइन के किधर देखना है, लेफ्ट में। राइट में तो हमने क्या बनाया, एक्सिस लाइन, और देखना किधर है उसे, लेफ्ट में। तो दोस्तों आप इस एक्सिस लाइन के लेफ्ट में देखेंगे तो सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है, कौन सा, आर ए वाला फोर्स। और दोस्तों अभी बताया मैंने कि एक्सिस लाइन के राइट साइड में अपवर्ड फोर्स दोस्तों पॉजिटिव होता है, और आपने आर ए निकाल रखा है दोस्तों 700 न्यूटन, तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा, 700 न्यूटन। इतना समझ गए दोस्तों। तो दो निकल गया आपके पास SF at A. Similarly दोस्तों SF at B, एक दोस्तों मान लेते हैं ये आर ए है, आर बी है दोस्तों। तो अब बी के लिए सोचते सी मान लेते हैं, इसे डी मान लेते हैं और इस पॉइंट को ई मान लेते हैं दोस्तों। तो बी पे जो निकालेंगे दोस्तों, सिमिलरली बी से पहले दोस्तों सी डी ई का निकाल लेते हैं, सी पे निकाल लेते हैं दोस्तों, ये पॉइंट सी है। तो सी पे दोस्तों एक तो साइन बना हुआ है हमारे पास एक्सिस लाइन लेफ्ट साइड में, राइट साइड में एक बनाना है हमें दोस्तों। अब SF at सी निकालना है तो लेफ्ट साइड बना हुआ है दोस्तों, तो लिख दूंगा L SF at C equal to, दोस्तों देखेंगे आपने सी पॉइंट ये है, सी पॉइंट के लेफ्ट साइड आपने क्या बनाया दोस्तों, एक एक्सिस लाइन, और उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट साइड देखा दोस्तों तो भी एक ही फोर्स लग रहा है, कौन सा, R A 700 newton upward positive 700 newton. Similarly R SF at C, दोस्तों अब सी के राइट साइड देखना है, ध्यान दीजिएगा सी के राइट साइड एक्सिस लाइन बनाया, लेकिन उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट साइड देखना है। अब दोस्तों दो फोर्स लग रहे हैं, देखिए कौन कौन से, एक तो आर ए वाला अपवर्ड फोर्स लग रहा है और सी वाला डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है। ये सी के राइट साइड हमने एक्सिस लाइन बनाई, उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट में देखा दोस्तों दो फोर्स लग रहा है, एक तो 400 वाला और एक 700 वाला। 700 वाला दोस्तों पॉजिटिव होगा और 400 वाला दोस्तों नेगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि एक्सिस लाइन के लेफ्ट में डाउनवर्ड फोर्स हमेशा नेगेटिव होता है दोस्तों, और एक्सिस लाइन के राइट साइड हमेशा अपवर्ड फोर्स पॉजिटिव होता है। तो 700 में से 400 जब चले जाएंगे तो दोस्तों आपका बनेगा 300 न्यूटन। दोस्तों ये हो गया आपका SF at C। Similarly दोस्तों SF at D निकालेंगे दोस्तों। जब D निकालेंगे दोस्तों सिमिलरली एक तो बना हुआ है उसके राइट में बनाना है दोस्तों, लेफ्ट में L SF at D। दोस्तों कितना हो जाएगा, जो इसके राइट में आया है, राइट में कितना आया दोस्तों 300, तो 300 न्यूटन आ जाएगा दोस्तों R SF at D। अब दोस्तों राइट साइड देखना है, ध्यान दीजिएगा, D के राइट साइड में हमने एक्सिस लाइन बनाई और उस एक्सिस लाइन के लेफ्ट में देखा दोस्तों, लेफ्ट में देखते जा रहे हैं। लेफ्ट में दोस्तों अब तीन फोर्स लग गए हैं, कौन से, 700, 400 और 500। 700 माइनस 400 दोस्तों और माइनस 500, क्योंकि ये माइनस 500 भी डाउनवर्ड है लेफ्ट में, एक्सिस लाइन के लेफ्ट में। तो दोस्तों 700 में से 400 और 500 चलेंगे तो 5 4 9 दोस्तों माइनस 200 न्यूटन आ जाएगा। तो दोस्तों SF at D कितना निकल गया, 300 और 200। दोस्तों अब मैं इसे इकट्ठा लिख देता हूं एक साथ क्योंकि स्पेस नहीं बचा है। दोस्तों SF at A कितना निकला था दोस्तों हमारे पास, दो निकले थे दोस्तों हमारे पास SF at A, एक तो निकला था दोस्तों 0 और एक निकला था दोस्तों आपके पास 700। सिमिलरली दोस्तों SF at C कितना निकला था दोस्तों, एक निकला था आपके पास 700, एक निकला था दोस्तों आपके पास 300 न्यूटन। ये हो गया था दोस्तों SF at C। Similarly SF at D, SF at D दोस्तों कितना निकला है आपके पास 300 न्यूटन और माइनस 200 न्यूटन। दोस्तों इसे अब रफ कर देता हूं। अब दोस्तों ई पे निकालना है, किस पे, ई पे, तो SF at E दोस्तों लेफ्ट, L का मतलब लेफ्ट, एक्सिस लाइन बताती है, L मतलब एक्सिस लाइन कहां ड्रॉ करा है, SF at E। दोस्तों E के लेफ्ट में आपने एक्सिस लाइन बनाया तो जितना फोर्स D पे राइट साइड में लग रहा था, D के राइट साइड में कितना लग रहा था माइनस 200, तो दोस्तों कितना आएगा माइनस 200 न्यूटन। अब R SF at E दोस्तों, अब दोस्तों देखेंगे जब हमने E के राइट साइड बनाई तो दोस्तों 1 2 3 4 फोर्स, चार फोर्स लग रहे हैं दोस्तों। कौन कौन से दोस्तों, 700 माइनस 400 माइनस 500 माइनस 300 दोस्तों ये फोर्स लग रहे हैं दोस्तों। तो 700 में से जब आप 5 4 9 3 1200 माइनस करेंगे दोस्तों तो ये आपके पास माइनस 500 न्यूटन आ जाएगा दोस्तों। तो SF at E minus 200 newton and minus 500 newton दोस्तों ये आ गया आपके पास SF at E।
दोस्तों सिमिलरली SF at B, दोस्तों SF जब आप B के पास निकालेंगे तो लेफ्ट में जब बनाएंगे LSF at B, तो जितना आपके पास राइट साइड में आया था E के, यानी -500, क्यों? क्योंकि आपके B में आप देखेंगे left side axis line draw करिए और लेफ्ट साइड आपके वही चार फोर्स लग रहे हैं जो SF के E के राइट साइड में लग रहा है, तो जितना इसका राइट साइड में आया उतना B के लेफ्ट में आएगा, मतलब -500 न्यूटन। ये भी एक तरह से हमारा टाइम बचाएगा दोस्तों एग्जाम में। और RSF at B दोस्तों जितना ये देखिए दोस्तों 700 प्लस 500 माइनस 500 माइनस 400 और माइनस 300, दोस्तों इन सबको जब करेंगे तो आपके पास जीरो आ जाएगा। तो SF at B दोस्तों कितना आ जाएगा आपके पास -500 न्यूटन एंड 0 न्यूटन। तो ये हो गया दोस्तों आपके पास SF at B। तो दोस्तों आपने देखा कि कितना आसान था SF निकालना। जैसे कि और मेथड होते हैं जिसमें हम डिस्टेंस लेके करते हैं, x लिया और करा, तो उसमें कंफ्यूजन हो जाता है। इसके केस में हमने दो SF निकाले कितने आसानी तरीके से। अब देखिए दोस्तों इन दो SF का क्या काम पड़ता है। सबसे पहले जो डायग्राम बनाया दोस्तों SF and BM diagram, इसे आपको याद रखना होगा ये वैल्यू को। उससे पहले दोस्तों इसका डायग्राम देख लेते हैं। डायग्राम दोस्तों एक फोर्स, दो फोर्स और ये तीन फोर्स, ये एक्सिस लाइन हो गया दोस्तों। दोस्तों ये आपका 400 न्यूटन, 500 न्यूटन और ये था दोस्तों आपका 300 न्यूटन। ये A, B, C, D और E। दोस्तों A पे आपका कितना निकला है दो, कितना दोस्तों, एक तो 0, तो 0 यहां से चालू होगा और कहां गया दोस्तों 700। मान लेता हूं मेरा 700 यहां आता है दोस्तों, ये आ गया आपका 700। 700 के बाद आप देखेंगे C point ये है दोस्तों, C पे भी कितना गया दोस्तों 700, तो C में भी 700 यहीं पे आएगा, तो ये गया 700 दोस्तों। 700 के बाद दोस्तों कितना आ गया इसका 300, तो दोस्तों मान लेता हूं C पे 300 यहां आता है, तो ये गया दोस्तों नीचे 300। दोस्तों अब देखिए दो SF निकालने का क्या फर्क पड़ा दोस्तों। देखिए 700 700 300 300 माइनस 200 माइनस 200 माइनस 500। तो दोस्तों ये क्या बताता है कि दो पॉइंट के बीच में कांस्टेंट लाइन, दो पॉइंट के बीच में कांस्टेंट लाइन कैसे गई। तो दोस्तों ये आपका 700 ये 0, यहाँ पे भी 700, यहाँ मान लेते हैं 300। अब 300 चला गया दोस्तों, तो डी पे भी कितना जाएगा दोस्तों 300। तो 300 कहाँ आएगा, डी पे भी इतना आएगा। तो दोस्तों ये एक कांस्टेंट लाइन बना दी हमने डी पे 300। अब 300 के बाद दोस्तों डी पे कितना गया -200। तो दोस्तों मान लेते हैं साइन कन्वेंशन जो लाइन बनाई है एक्सिस हॉरिजॉन्टल अपवर्ड पॉजिटिव होता है, नीचे नेगेटिव होते हैं। तो दोस्तों -200 नीचे जाएगा, तो मान लेते हैं यहाँ पे हमारा माइनस, माइनस तो लिखने की जरूरत नहीं है, वो नीचे और अपवर्ड से पता चल जाता है दोस्तों। तो ये 200 न्यूटन, तो ये कुछ इस तरीके से गया दोस्तों, ये कुछ ऐसा हो गया दोस्तों। अब -200, तो ई पॉइंट पे भी कितना गया दोस्तों -200। तो ये कांस्टेंट का पता चल गया दोस्तों कि इस पे भी -200 जाएगा। अब दोस्तों -200 के बाद कितना गया -500। तो -200 में कितना ऐड करना है दोस्तों -300। तो -200 -300 -500, तो मान लेते हैं यहाँ पे हमारा दोस्तों 500 आ गया। तो ये लाइन कुछ आगे की तरफ ऊपर साइड से इस तरीके से गई दोस्तों। तो ये हो गया -500। बी पे भी कितना गया दोस्तों -500, तो कांस्टेंट लाइन गई दोस्तों, ये गई -500। तो ये कुछ इस तरीके से बन गया दोस्तों। इसे रफ कर दो दोस्तों, तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से ये हो गया दोस्तों आपका SFD। दोस्तों आपने देखा कितना आसान था SFD का डायग्राम बनाना। दो SF निकाल ली हमने बिना किसी ज्यादा दिक्कत के, कांस्टेंट का भी पता चल गया और आसानी से बना भी लिया दोस्तों। ये तो हो गया हमारा SF। अब दोस्तों देखेंगे bending moment कैसे कैलकुलेट करते हैं दोस्तों। दोस्तों bending moment के लिए हमें एक्सिस लाइन बनाने की कोई जरूरत नहीं है, एक्सिस लाइन बनाने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे मुझे ए पे निकालना है तो ए ही एक्सिस लाइन है, बी पे निकालना है तो बी ही एक्सिस लाइन है, सी निकालना है सी पे एक्सिस लाइन, डी पे निकालना है डी एक्सिस लाइन हो गया, ई पे निकालना है तो ई एक्सिस लाइन हो गया। अब दोस्तों पहली बात, हमेशा SFD BMD के केस में जो हमारा simply supported beam है उसमें RA और RB जहां पे रिएक्शन फोर्स डाउनवर्ड की तरफ है, यहाँ पे हमारा bending moment हमेशा जीरो होता है। हमेशा याद रखना bending moment जो होगा वो RA और RB पे हमेशा जीरो होगा। तो BM at A 0, bending moment at B 0। ये तो हो गया आपका दोस्तों bending moment at 0, bending moment at B 0। But CDE पे कैसे निकालना है दोस्तों, देखिए कैसे निकालेंगे।
दोस्तों जब मुझे bending moment C पे निकालना है तो सी ही कन्वेंशन लाइन हो गया, मतलब सी ही हमारा एक्सिस लाइन है। ये जो सी है दोस्तों सी ही एक्सिस लाइन है। अब दोस्तों मैंने अभी आपको बताया bending moment में क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस। तो अगर मुझे सी पे निकालना है तो RA कितना फोर्स है, 700 न्यूटन। सर दोस्तों ये तो हो गया। अब bending moment के केस में भी साइन कन्वेंशन आता है दोस्तों। तो साइन कन्वेंशन देखिए दोस्तों इस तरीके से होगा, ये एक्सिस लाइन है, ये क्लोको, ये इस तरीके से, ये हो जाएगा दोस्तों नेगेटिव, ये हो जाएगा दोस्तों पॉजिटिव। तो दोस्तों एक्सिस लाइन के राइट साइड में हमारा जो हमारा क्लॉकवाइज होगा दोस्तों ये होगा हमारा पॉजिटिव, और एक्सिस लाइन के राइट साइड में जो एंटी क्लॉकवाइज होगा वो पॉजिटिव। एक्सिस लाइन के राइट साइड जो हमारा एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव, और एक्सिस लाइन के राइट साइड में दोस्तों हमारा जो क्लॉकवाइज होगा मोमेंट वो होगा दोस्तों हमारा पॉजिटिव। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए RA जो है 700 न्यूटन, ये कुछ इस तरीके से लग रहा है दोस्तों। तो ये क्या जा रहा है दोस्तों आपका पॉजिटिव जा रहा है दोस्तों, तो 700। तो bending moment एट सी दोस्तों ये सी पॉइंट है, सी ही साइन कन्वेंशन, सी ही हमारा एक्सिस लाइन मान लीजिए, सी ही एक्सिस लाइन है। तो bending moment एट सी कितना निकलेगा दोस्तों, RA कितना फोर्स है 700, तो 700 कितने डिस्टेंस पर है सी दोस्तों 3 पे, तो कितना निकल गया 2100 न्यूटन मीटर। सिमिलरली दोस्तों bending moment at D, D he axis line हो गई दोस्तों। अब डी पे एक्सिस लाइन बनाए तो कौन से दो फोर्स लग रहे हैं, एक RA और एक सी वाला। RA कितना है दोस्तों 700, और कितने डिस्टेंस पर है डी से दोस्तों 3 और 4, 4 3 7, तो 7 प्लस में दोस्तों। अब देखिए दोस्तों प्लस क्यों करेंगे, आप देखेंगे कि डी और डी के इस साइड दोस्तों नेगेटिव लग रहा है हमारा, तो दोस्तों नेगेटिव आएगा यहाँ पे। 400 देखेंगे डी है ना दोस्तों, डी पे हमारा क्या है एक्सिस लाइन है, और डी के लेफ्ट में देखिए दोस्तों, डी के लेफ्ट में इस तरीके का फोर्स है ना, ये ऐसी तो जाएगी, तो दोस्तों ये क्या बनेगा नेगेटिव बनेगा। तो 400 डी से कितने डिस्टेंस पर है 400, तो 400 गुना 400, तो दोस्तों ये हो जाएगा 4900 माइनस 400 1600, तो ये हो गया दोस्तों आपके पास 3 2, ये हो गया दोस्तों आपके पास bending moment at D, sorry यहाँ आपका सॉरी 3 3300 न्यूटन मीटर। तो दोस्तों ये हो गया bending moment at D. Now bending moment at E, दोस्तों सेम केस होगा, 700 गुना में ई, ई पे निकाल रहे हैं दोस्तों, कितना डिस्टेंस हो गया 4 3 7, 7 4 11, 11 मीटर हो गया दोस्तों, माइनस का 400 कितने डिस्टेंस पर है दोस्तों 4 और 4 8 प्लस माइनस सॉरी 500 गुना में दोस्तों ई पे कितना है 4 पे सॉरी, तो ये हो गया दोस्तों 770 माइनस 3200 माइनस, तो दोस्तों ये हो जाएगा 77 32। दोस्तों ये हो जाएगा आपके पास SF at E minus, sorry minus तो नहीं आएगा, 2500 न्यूटन मीटर। तो आपके पास सारे bending moment निकल गए दोस्तों। Bending moment at A0, B0, C 2100 newton metre, D आ गया आपके पास 3300 न्यूटन मीटर और एट ई आ गया दोस्तों आपके पास 2500 न्यूटन मीटर। तो दोस्तों कितना आसान था bending moment भी निकालना। अब दोस्तों bending moment का ग्राफ बना के दिखा देता हूं मैं आपको। दोस्तों यही था इस तरीके से RA RB, एक फोर्स, दो फोर्स और ये तीन फोर्स। ये था दोस्तों 400, 500 और ये 300, यही था दोस्तों। अब दोस्तों देखिए इन्हें नीचे ले गया एक्सिस लाइन को, ये एक्सिस लाइन बना ली दोस्तों। Bending moment at A, A यहाँ पे है दोस्तों 0, ये C, ये D और ये E है दोस्तों। तो A पे 0, A से सीधा कहाँ जाएगा C पे, C पे दोस्तों कहाँ गया, मान लेते हैं यहाँ मेरा 2100 था दोस्तों, तो ये 2100 गया। अब दोस्तों 21 से सीधा कितना गया 3300, तो मान लेते हैं दोस्तों यहाँ 3300 है। अब 3300 से सीधा कहाँ चला गया दोस्तों 2500 पे, तो मान लेते हैं दोस्तों यहाँ 2500 है, तो ये हो गया दोस्तों 2500। अब इस 2500 से सीधा कहाँ गया दोस्तों बी पे कितना है 0, ये पॉइंट कितना है बी, तो सीधा ये 0 पे मिल गया। तो ये बन गया दोस्तों आपके पास bending moment diagram BMD। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को समझ में आया हो कि SFD और BMD calculate करना और डस्ट का डायग्राम बनाना कितना आसान है। तो दोस्तों शेयर कीजिए वीडियो को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जो भी मैं न्यू वीडियो डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगी। Thank you दोस्तों।
कैसे बोल रहा है?